मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षा मंगलाय तनो हरि। नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन के तरह kundli darshan के इस खास दिवाली विशेषांक कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं। दर्शकों, अभी तक आप सभी ने दिवाली से संबंधित हमारे पिछले चार एपिसोड में देखा कि कैसे इस बार माता लक्ष्मी सभी राशि वालों के लिए कुछ ना कुछ लेकर आ रही हैं। इसके पिछले कार्यक्रम में जाना कि धनतेरस की कथा क्या है, पूजन कैसे करें, किस मुहूर्त में करें, धनतेरस में खास करके किस सामान को नहीं खरीदें, और इसके साथ एक एपिसोड में आपने ये भी जाना कि नरक चतुर्दशी या छोटी दिवाली हम कैसे मनाएं, उस उनसे जुड़ी हुई कथा क्या है, पूजन किस प्रकार से करें। अब इस एपिसोड में बात करेंगे धनतेरस की वो कौन सी सात वस्तु है जो निश्चित रूप से हमें घर में लाना चाहिए, जिसके लाने मात्र से और जो विधि मैं अब आपको बताने वाला हूं उस विधि से यदि आप उस वस्तु को लाकर पूजन करते हैं तो शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि भाग्य में सवा लाख गुना प्रबल बनाया जा सकता है, भाग्य को सवा लाख गुना प्रबल बनाया जा सकता है और माँ लक्ष्मी धन की महावर्षा करने वाली हैं। और माँ लक्ष्मी के साथ साथ भगवान कुबेर, धन के देवता कुबेर आपके घर में धन की अमृत वर्षा करने वाले हैं। तो दर्शकों, सबसे पहले मान्यता है कि भगवान धन्वंतरी इसी दिन अमृत कलश को लेकर समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे। इसी दिन पीतल और चांदी खरीदना चाहिए, क्योंकि पीतल भगवान धन्वंतरी की धातु है। पीतल खरीदने से घर में आरोग्य, सौभाग्य और स्वास्थ्य की दृष्टि से शुभता आती है। धन्वंतरी के दिन चांदी या पीतल खरीदने से भाग्य प्रबल होता है, घर में धन समृद्धि बढ़ती है और खरीदी हुई वस्तुओं में कई लाख गुना वृद्धि होती है। इन धातुओं से बने हुए कोई भी सामान आप चाहो तो आभूषण, गहने भी खरीद सकते हैं, क्योंकि इस दिन धन्वंतरी भगवान का दिन माना गया है और सबसे श्रेष्ठ दिन माना गया है। तो निश्चित रूप से जो पहला मैंने बताया, पीतल या चांदी से जुड़े हुए किसी भी वस्तु को, खास करके कलश यदि मिल जाए पीतल का, तो निश्चित रूप से खरीदें। अब दूसरा वस्तु, दिवाली के दिन ऐसी मान्यता है कि धनतेरस के लिए आप जब खरीदारी करने जा रहे हैं तो दिवाली पूजन के लिए माँ लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश जी की मूर्ति जरूर लानी चाहिए। मान्यता है कि इस दिन दीपावली के पूजा के लिए गणेश लक्ष्मी खरीदने से घर में धन धान्य भरा रहता है और आर्थिक संकट कभी पास भी नहीं आता है। इसके साथ अब तीसरा तीसरा वस्तु जो निश्चित रूप से आप सभी को जानना चाहिए, धनतेरस के दिन धन के देवता कोषाध्यक्ष कुबेर देव की पूजा करना निश्चित रूप से अत्यंत ही फलदायक माना गया है। इस दिन घर में भगवान कुबेर देव की तस्वीर को लाकर लगाएं, उत्तर दिशा में लगाएं और यदि आपके घर में पहले से ही भगवान कुबेर देव की तस्वीर या प्रतिमा है तो उसे साफ करके गंगा जल से अच्छी तरह से स्वच्छ करें। उसके तत्पश्चात उस पर नई माला पूजन के लिए आप उनको अर्पित करें और उसके बाद भगवान कुबेर की पूजन करें। भगवान कुबेर की पूजन करने से कारोबार एवं आपके घर में धन समृद्धि भरी रहती है और कई गुना आपके घर में धन में वृद्धि होती है। अब बात करेंगे धनतेरस में अगला वस्तु जो हमें खरीदना चाहिए। धनतेरस के दिन शंख को खरीदना अत्यंत ही शुभ समझा जाता है। धनतेरस के दिन शंख को लाकर उसे घर में पूजा वाले स्थान पर रखें, उसकी पूजा करें। दीपावली पूजन के समय शंख को अवश्य ही बजाएं, क्योंकि शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि जिस घर में नित्य पूजा कर्म में शंख को बजाया जाता है उस घर में माँ लक्ष्मी सदैव निवास करती हैं, स्थिर रूप से निवास करती हैं और उस घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं रहती, अर्थात कि धन की कमी नहीं होती और उस घर से सभी संकट दूर हो जाते हैं। तो दर्शकों, अब अगला उपाय, अगला उपाय माँ लक्ष्मी को कौड़ियाँ अत्यंत ही प्रिय है। जहाँ पर कौड़ियाँ होती हैं वहाँ पर माँ लक्ष्मी को रहना ही होता है, इसलिए धनतेरस के दिन कौड़ियों को खरीदना चाहिए। इसको खरीदना अत्यंत ही शुभ माना गया है। धनतेरस के दिन कौड़ियाँ लाकर उन्हें घर के मंदिरों में रखें। शाम काल में माँ लक्ष्मी और कुबेर जी के साथ इस कौड़ी की भी पूजन करें। दीपावली के दिन लक्ष्मी पूजा के बाद इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपने धन स्थान अर्थात की तिजोरी में रख दें। इस उपाय को करने से धन में कभी कमी नहीं आती और ऐसी मान्यता है कि आपका तिजोरी कभी जीवन में खाली नहीं होगा। अब माँ लक्ष्मी को पसंद आने वाली अगली वस्तु जो धनतेरस में हमें निश्चित रूप से खरीदना चाहिए, धनिया, धनिया माँ लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है। जिस घर में साबुत धनिया होता है वहाँ पर माँ लक्ष्मी अवश्य ही निवास करती हैं। धनतेरस के दिन घर पर साबुत धनिया या साबुत धनिया के बीज घर पे जरूर लाना चाहिए और इसे पूजा के बाद अपने घर के आंगन में गमले पर छिड़क देना चाहिए और उसकी देखभाल करनी चाहिए। कहते हैं कि धनिया आपके घर में जितना अच्छा फलेगा उतना ही आपकी आर्थिक स्थिति में तरक्की और वृद्धि होती है। अब सबसे अंतिम झाड़ू माँ लक्ष्मी देवी जी के प्रतीक माना गया है, जो घर से दरिद्रता एवं अलक्ष्मी को दूर भगाता है, गरीबी को दूर भगाता है, निर्धनता को दूर भगाता है। तो धनतेरस के दिन घर पर नई झाड़ू लाएं, नई झाड़ू से घर को साफ करें, जिससे आपके घर से दरिद्रता, नकारात्मक ऊर्जा आपसे दूर चला जाए और स्वच्छ घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश द्वार बन सके। तो दर्शकों, इन उपाय को करके आप सभी अपने भाग्य को सवा लाख गुना प्रबल बना सकते हैं और माँ लक्ष्मी और भगवान कुबेर आपके घर में धन की महावर्षा, धन की अमृत वर्षा करने वाली हैं। तो दर्शकों, यदि आप सभी ने अभी तक हमारे पिछले कार्यक्रम नहीं देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के पिछले वीडियोज को देख सकते हैं और आगे आपको ऐसे और भी अच्छे वीडियोज मिलते रहे दिवाली से संबंधित और भी अलग-अलग विषय से संबंधित, तो आप चैनल के नीचे लाल कलर का बटन को सब्सक्राइब करें, निश्चित रूप से सब्सक्राइब करें। उसके बगल में बेल का ऑप्शन होगा नोटिफिकेशन के लिए, उस बेल के बटन को भी क्लिक करें, जिससे आपको ऐसे ही अच्छे-अच्छे वीडियो प्राप्त हो सके। फिर मिलेंगे दीपावली से संबंधित अगले विषय के बारे में। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।